अरे सर जी कैसी बातें कर रहे हैं, मैं बैठी हूँ आपकी सेवा के लिए।
अच्छा, तो आप सेवा करेंगी, फीस नहीं लेंगी ना?
इसकी माँ की आरती उतारूं, डायरेक्ट धंधे पे दंगा। अभी इसको ठीक करती हूँ। अरे सर जी, घोड़ा अगर घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या? लेकिन मैं आपको निराश नहीं करूंगी, मैं फ्री में भी सर्विस देती हूँ अगर कोई मर जाता है तो। आप एक बार थोड़ा सा मर जाइए, फिर देखिए मैं फोकट में आपका कैसा जुलूस निकालती हूँ। हेलो हेलो, अरे बोलते ही टपक गए क्या? साला मैं दुनिया को लपेटती हूँ और ये मुझे लपेटने चला था।
हेलो जी, मैडम जी,
हाँ जी कहिए जी।
Why are you?
Why are me? वो शायद मेरे माँ बाप को थोड़ी ज्यादा मस्ती आ गई थी, इसीलिए मैं हूँ।
Why are you का मतलब है मैडम कैसी हो तुम?
ये मारा।
किन्ने मारा? कदम मारा?
यहाँ वहां मत देखिए मैडम, आप ही ने मारा है और क्या घुमा के मारा है। Why are you? Madam मेरी अंग्रेजी है ना आपकी तरह मजबूत नहीं है, हिंदी में बात करेंगे तो चलेगा क्या?
ठीक से, पर अब तक माने को लगा था कि मारे गांव की छोरियों के ही अंग्रेजी के भट्टे बैठे हैं, पर तू भी मारे गांव के आसपास की लागे से।
ऐसा भी कुछ समझिए, क्योंकि मैं तो ग्राहक देखकर पुड़िया बांधती हूँ ना।
क्या बोली?
ये मारा।
किन्ने मारा? कदम मारा?
अरे अरे आप समझी नहीं, मेरा मतलब है कि मैं क्लाइंट को कंफर्टेबल रखने के लिए जैसा क्लाइंट वैसे बात करती हूँ।
अच्छा यो बात से।
हाँ आप बैठिए।
ठीक है ठीक है। ना ना, बैठने सैठने का टाइम टेबल ना से मारे करने। मारे को बता कि तू सारी समस्याओं का समाधान कर देवे से।
हाँ
तो मरने को honeymoon पे जाना से इंतजाम कर दे।
ये मारा।
किन्ने मारा? कदम मारा?
अरे नहीं नहीं मैडम, आप समझी नहीं, मेरा बोलने का ये मतलब है कि आप एकदम सही जगह पर आई हैं। honeymoon पर भेजने में तो मैं एक्सपर्ट हूँ।
अच्छा, honeymoon में एक्सपर्ट से।
नहीं नहीं मैडम, honeymoon में एक्सपर्ट नहीं हूँ, honeymoon पर भेजने में एक्सपर्ट हूँ।
हाँ, एक ही बात से। वैसे भी मारी माँ का कहना से कि जो अच्छा खाना ना जाने वो अच्छा पकाना भी ना जाने है। अब तू बता, तू honeymoon में सच में एक्सपर्ट से कि मैं दूसरी दुकान देखूं?
साला क्लाइंट छोड़ भी तो नहीं सकती।
हाँ मैडम, हूँ मैं हनीमून में एक्सपर्ट, आपने एकदम सही पकड़ा है।
अच्छा तो फिर लग जा हमारे काम पे।
हाँ देखिए मैडम, हमारे पास ना अलग अलग तरह के पैकेजेस हैं। आप ये बताइए कि आपके पति कितना कमाते हैं?
अरे पति होवेगा तो कमावेगा ना। हाँ, जब हमारी शादी ना हुई तो पति कहाँ से आवेगा?
आपकी शादी नहीं हुई तो हनीमून पर किसके साथ जाएंगी?
तू चलेगी
क्या आपका दिमाग तो ठीक है?
मारा तो ठीक से, तू अपना चेक करा ले।
क्या खाक ठीक है आपका दिमाग? शादी से पहले हनीमून के सपने लेकर आ गई।
अरे तो इसमें क्या बुराई हैगी मैडम? माना कि मैं हूँ थोड़ी अलग तरह की लौंडिया, पर मैं ये भी जानू हूँ कि शादी के बाद छोरी की पसंद नापसंद कोई ना पूछे है, इसलिए मैं तो शादी से पहले अपने पसंद के हनीमून पे जाना चाहूँ। इंतजाम कर।
इसको हनीमून पर भेजने के लिए मुझे लड़के का इंतजाम करना पड़ेगा, और लड़के का इंतजाम मतलब मैं।
छी, के हुआ, के सोचन लगी?
देखो मैडम, शादी से पहले कोई शरीफ लड़की हनीमून पर नहीं जाती है।
हैं, मारे गांव की तो सारी छोरियां जावे हैं।
अरे कौन सी गांव की हो तुम?
क्यों, देखो क्या वहां सेंटर होना से
सेंटर होना है?
हमेशा के लिए रहना है।
अरे वो सेटल होना है होता है।
हाँ, एक ही बात से।
अरे इसकी अंग्रेजी, खैर छोड़ो। देखो मैडम, शादी से पहले हनीमून की जिद मत करो, बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी।
क्या समस्या हो जावेगी? पैसे की?
नहीं, पेशे की।
मारी भाषा ना सुधार, पैसे की कोई कमी ना होवेगी, मारे करने बहुत पैसे हैं। दिखाओ दिखाओ।
अरे मैं पैसे की बात नहीं कर रही हूँ।
तो तू क्या बात कर रही है, जरा खुल के मैदान में आ।
देखो मैडम, मैं आपको हनीमून पर भेजने के लिए एक लड़के का बंदोबस्त नहीं कर सकती।
तो तेको कौन बोलो कि मानने को हनीमून के वास्ते छोरा चाहिए?
लड़का नहीं चाहिए?
लड़का? पागल हो गई है क्या? अगर गलती से भी मारे करने कोई छोरा आ जावे ना तो वाकई गाल सेक दे वो।
अरे तो फिर हनीमून पर किसके साथ जाओगी?
तू चलना।
अरे फिर वही बात, मैंने कहा ना मैं वैसी लड़की नहीं हूँ।
हर तरफ से तो भरी पूरी लागे है, फिर क्या कमी हैगी तुझ में? चढ़ते ही दम तोड़ देगी के?
क्या बकवास कर रही हो?
अरे इसमें बकवास क्या हैगी? यूं तो कड़वी सच्चाई हैगी कि अच्छे अच्छे बड़े जोश में चढ़ना शुरू करे हैं, पर बीच में ही टैब हो जावे हैं।
तुम्हें शर्म नहीं आती ऐसी अश्लील बातें करते हुए?
अश्लील बात? अरे पहाड़ पे चढ़ने में कौन सी अश्लील बात हैगी यार?
पहाड़, तो तुम पहाड़ चढ़ने की बात कर रही थी?
हाँ, तू कितने चढ़ी जा रही थी?
वो मैं वो
हाँ, तू कितने चढ़ी जा रही थी? हनीमून पे तो पहाड़ पे ही जावे है ना?
हाँ, पहाड़ और बर्फीली जगहों पर जाते हैं।
बर्फीली? बर्फ में जाके क्या करेंगे? बर्फ में तो सब कुछ सिकुड़ जावे है।
सब मतलब?
हाँ, हाथ, कान, नाक, मुंह, सब कुछ।
तुम मेरी समझ में ही नहीं आ रही हो।
समझ के का मन्ने को ते की भाभी बनावेगी क्या? हाँ, सीधी सी बात है, एक काम लाई हूँ तन्ने पास, तू हमारा काम कर दे, फिर तू अपने रास्ते, मैं अपने रास्ते। इसमें समझना समझाना कैसे?
यही ठीक रहेगा।
हाँ।
ये बताइए कि आप कहाँ जाना चाहती है हनीमून पर?
आहा हा हा, तू ना मुन्ने को ऐसी जगह भेज दे जहाँ पहुंचते ही हनीमून का मजा आ जावे।
अरे लौंडे के बिना कहीं मजा नहीं आने वाला हनीमून का।
तू चल हमारे संग, थारी एक गलतफहमी दूर हो जाएगी।
अरे फिर वही बात, मैंने कहा ना मैं उस टाइप की लड़की नहीं हूँ।
मन्ने तो तारा टाइप ही समझ ना आ रहा, किस टाइप की से तू?
मैं एकदम सिंपल, सोबर और स्ट्रेट लड़की हूँ।
क्या हैगी?
अरे यार इसके तो इंग्लिश के भी वांदे। मैं एकदम सीधी साधारण आम सी लड़की हूँ जिसे लड़के पसंद है।
हो, सीधी साधारण ना, ये ना हो सके है। तू सीधी साधारण ना हो सके है।
क्यों?
अरे जो लड़की सरेआम बिंदास बोले है कि मन्ने तो छोरे पसंद है, वो लड़की सीधी ना, वो तो चालू होवे है।
क्या बकवास कर रही हो तुम?
अच्छा, मन्ने सच्चाई बोली तो मन्ने की बात बकवास हैगी।
तो फिर सच्चाई तो ये भी है कि तू लेस्बियन है।
लेस लेस के
लेस्बियन जो लड़कियों के साथ करती है।
छी, क्या बकवास कर रही है।
अच्छा, मैंने सच्चाई बोली तो मेरी बात बकवास हो गई, पर तुम कितना भी बकवास बोल लो सच्चाई बदलेगी नहीं।
तो ये सच्चाई हैगी?
और नहीं तो मुझे क्यों बार बार अपने साथ चलने को बोल रही हो?
अरे पागल, वो तो इसलिए तेरे को अपने साथ ले जाना चाहूं कि अगर हनीमून पे बोर हो गई तो साथ बैठ के टाइम पास कर लेंगे।
हनीमून पे बोर हो गए? कोई बोर होता है हनीमून पे?
अगर हनीमून के नजारे अच्छे नहीं लगे तो बंदी बोर ही होवेगी ना।
हनीमून पर नजारे देखने कौन जाता है? जाता है कोई?
हनीमून पे नजारे देखने ना तो क्या खजूर खाने जावे हैं?
अरे खजूर खा के एक दूसरे को खाने जाते हैं।
अब तो ना सच में मन्ने तू ही समझ ना आ रही है। मन्ने लागे है कि तू ये कहना चाहे है कि शादी के बाद जोड़ा जो पिकनिक पे करने जावे है वो मैं हनीमून पे करने जा रही हूँ।
एक मिनट एक मिनट, क्या कहा? शादी के बाद पिकनिक और शादी से पहले हनीमून?
हाँ।
तुमसे किसने कहा कि शादी से पहले हनीमून होता है और शादी के बाद पिकनिक?
हमारी सहेलियों ने।
तुम्हारी सहेलियों ने?
हाँ, वो साल में 2-4 बार हनीमून पे जावे हैं।
देखो, या तो उन्होंने तुम्हें चू बनाया है या तो तुम पहले से बनी बनाई हो।
के मत बोले?
अरे मेरी भोली बंजारन, शादी से पहले पिकनिक होती है और शादी के बाद हनीमून।
के यो बात से?
हाँ।
अरे ये तो घनी बड़ी गड़बड़ हो गई से। अच्छा, तभी तुम्हारे करने चलने को मना कर रही थी।
हाँ
खैर अब तो बात साफ है गई ना, अब तो चलेगी हमारे संग।
हाँ, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। बताओ कहाँ जाओगी?
हांगकांग पटाया।
क्या ये लड़की भोली नहीं हो सकती?
मैडम, ओ मैडम, अरे इसे के हुआ? खुशी के मारे लुढ़क गई के?
हेलो फ्रेंड्स, हाय फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको हमारा ये एपिसोड भी पसंद आया होगा।
अगर पसंद आया है तो please give the thumbs up
and share it with your friends. Also subscribe to our channel.
Till then stay home, stay safe.
Stay home, stay safe.